हम classification of research by method की बात कर रहे थे और हमने ये तमाम Research Methods जो थे ये क्वांटिटेटिव और क्वालिटेटिव अप्रोच के अंडर इनको लिस्ट किया। इनके बारे में ब्रीफ इंट्रोडक्शन जो है वो अब मैं आपसे करूँगा ताकि आप इनके दरमियान फ़र्क देख सकिए कि सर्वे कोरिलेशनल रिसर्च से कैसे फ़र्क होते हैं, कोरिलेशनल रिसर्च में और कॉजल कंपैरेटिव में क्या फ़र्क होता है, इनके डिज़ाइन मेथड्स, इनको करना कैसे होता है, प्रॉब्लम किस तरह का स्टेट करते हैं, ये बातें हम इसके बाद इनके जो डिटेल तफसील से जो चैप्टर्स आएंगे उनमें पढ़ेंगे। अभी इसका मकसद सिर्फ इतना है कि आप ये फ़र्क कर सकें कि ये आपस में एक दूसरे से अलहदा कैसे हैं, इनमें डिफरेंस क्या है। तो हम शुरू करेंगे क्वांटिटेटिव अप्रोच के मुख्तलिफ डिज़ाइंस या मेथड्स के साथ। सबसे पहले इसमें सर्वे रिसर्च आती है। सर्वे से मुराद देखिए क्या है, जब भी मैं कोई रिसर्च कंडक्ट करूं और उसका मकसद सिर्फ ये देखना हो कि जिस प्रॉब्लम को मैं स्टडी कर रहा हूं उस प्रॉब्लम का करंट स्टेटस क्या है, आज के दिन उस प्रॉब्लम के बारे में जो चीज़ मैं जानना चाहता हूं वो किस हालत में है। यानी दूसरे लफ्ज़ों में मसलन मैंने कोई मार्केट में कोई प्रोडक्ट लॉन्च की, कोई चीज़ बना के दी, कोई किताब बनाई जो मैंने स्कूलों में लगा दी, कोई करिकुलम नया बनाया था जो इम्प्लीमेंट किया, और मैं देखना चाहता हूँ कि लोग इसको किस तरह रिसीव कर रहे हैं, कैसे इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, इसको एक्सेप्ट कर रहे हैं नहीं कर रहे हैं, ये चीज़ जानना चाहता हूँ। और ये मैं रेट्रोस्पेक्टिव बैक डेट में नहीं या आने वाले दिनों के लिए नहीं, आज के दिन इस प्रॉब्लम का क्या स्टेटस है ये देखना चाहता हूँ। सो इसमें की वर्ड जो है वो सर्वे में वो करंट स्टेटस है। किसी भी रिसर्च क्वेश्चन का के बारे में लोगों लोगों की आज के दिन में क्या राय है ये जानना चाहता हूँ। अमूमन इसको समझने के लिए ना ज़्यादा अच्छी मिसाल जो है ना वो आप ले सकते हैं, ये जो इलेक्शन पोल्स होते हैं। मसलन कल कोई इलेक्शन होना है तो आज कोई इदारा एक सर्वे करता है लोगों से टेलीफोनिकली या फिज़िकली जाके ये देखने के लिए कि कौन सी पार्टी किस स्टेटस पे है, कौन सी पॉलिटिकल पार्टी को या कौन से कैंडिडेट को किस कॉन्स्टिट्यूएंसी में दूसरे पे कितना एज या डिसएडवांटेज है। ये चेक करना चाहूँ तो मैं कहूँगा कि मैं सर्वे करूँगा। सो ये क्योंकि current status of popularity of candidate in polls check करना है तो ये सर्वे स्टडी है। अगर आप एजुकेशन के कॉन्टेक्स्ट में देखना चाहें तो मसलन जैसे आपके सामने एक एग्जांपल लिखी है, how do second grade teachers spend their teaching time.
मैं क्लास में चला जाता हूँ तो मैं क्लास में अपना क्लास टाइम कैसे ख़र्च करता हूँ ये देखना चाहता हूँ, तो इसके लिए सर्वे किया जाएगा। और सर्वे में क्या होगा, एक अमूमन इससे फ़र्क भी हो सकता है, ज़्यादातर जो किया जाता है वो ये है कि एक क्वेश्चनर बनाया जाता है, उस क्वेश्चनर के अंदर टाइम स्पेंड करने के मुख्तलिफ जो पॉसिबिलिटीज़ हैं उनसे मुतल्लिक सवालात होते हैं और हर सवाल के आगे एक स्केल लिखा होता है, एग्री डिसएग्री या इस तरह का कोई, और उस पर मैं जाके उन उस ग्रेड के टीचर्स की क्लासेस में जाके वो डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ और उनसे फिल करवा लेता हूँ। ये इस इस तरीके से ये रिसर्च होगी। और इसके जब रिज़ल्ट्स आएंगे तो वो भी मैं कुछ यूं ही रिपोर्ट करूँगा कि क्लास टीचर अपना 40 मिनट का टाइम जो है उसका 50% टाइम जो होता है वो लेक्चर देने में गुजार देते हैं, 20% टाइम वो बच्चों से सवालात वगैरह कर लेते हैं। और ये सारे हाइपोथेटिकल नंबर्स हैं, सिर्फ आपको समझाने के लिए कि जब भी आप सर्वे करेंगे तो सर्वे रिसर्च की जो फाइंडिंग्स आएंगी वो इस नौइयत की होंगी। सो, ऐसी तमाम स्टडीज़, ऐसे तमाम टॉपिक्स जो आप रिसर्च में इस्तेमाल करें और उनके ज़रिए से किसी भी चीज़ का करंट लेवल चेक करना हो। मसलन मैंने असातिज़ा का कोविड नाइन्टीन के बारे के इफ़ेक्ट्स के बारे में सर्वे कर सकता हूँ, मैं उनसे मैं पूछ सकता हूँ ये बात कि इसके नतीजे में ज़िंदगी को क्या फ़र्क पड़े, तो ये सर्वे रिसर्च कहलाएगी क्योंकि ये उनकी उनकी करंट अंडरस्टैंडिंग देखना चाहती है। आप अपने आप को कोविड से महफूज रख सकें इसके लिए किस तरह के प्रिकॉशंस करने चाहिए, ये भी एक एग्जांपल है सर्वे स्टडी की। आप सिलेक्टेड सैंपल के पास जाके उनसे पूछते हैं कि आप अपने आप को कोविड से बना बचाने के लिए क्या प्रैक्टिसेस करते हैं। सो ये तमाम तरह की रिसर्च जो है इसको आप कहेंगे कि ये सर्वे रिसर्च है।